हलदवानी के बनभूलपुरा में हुई हिंसा के बाद राश्ट्री अलप संख्यक आयोग के अध्यक्ष एकबाल सिंग लालपुर्या दो सदस्य टीम के साथ हलदवानी पहुचे अपने दोरे के पहले दिन उन्होंने बनभूलपुरा के दंगा प्रभाविच छेतर का दोरा किया और बनभूलपुरा छेतर में लोगों से मिल कर उनका हाल चाल जाना इसके बाद सरकिट हाउस काट कोदाम पहुच कर अधिकारियों के साथ बैठकी इस पूरे घटना करम की अधिकारियों से व्रिस्ते जानकारी भी ली बैठक में डीम एसेसपी के साथ ही कई अधिकारी मौजूद रहे इसके बाद आज अध्यक्षिक बाल सिंग भनबूलपुरा के लोगों के साथ बैठकर उनसे भी बात चीत करेंगे बता दे कि 8 फेरवरी को भनबूलपुरा स्पिप मलिक के बगीचे में अतिक्रमर हटाने के दौरान हिंसा हुई थी जिसमें बनबूलपुरा थाने को जलाने का प्रयास किया गया था इस घटना में अब तक 5 लोगों की मौत हुई है और सैक्डो लोग घायल है हल्दवानी से दीबक अधिकारी की रिपोर्ट यह जगरा यहां हुआ कुछ लोगों की जान गई तो यह बड़ा चिंता का विश्या है आगे के लिए ना हो उसका क्या रास्ता निकलना चाहिए हमने डियम से भी बात की है एस्पी साहब से भी बात की है वह इंटेलिजेंट आफसर है अच्छे आफसर है इसको समस्या को हल करने की कौशिश कर रहे हैं और हम भी इन सभी लोगों को मिलने के बाद जो इसको शांत करने के लिए होगा ऐसी बात चीछ हम रहंट के मुख्यमंत्री साहब से बात करेंगा